Pitru Paksha शुक्रवार से शुरू हो रहे हैं। ऐसी मान्यता है कि Pitru Paksha में पितृलोक से पितृ धरती लोक पर आते हैं, इसलिए पितरों की शांति के लिए श्राद्ध कर्म व तर्पण और पिंडदान किया जाता है। Pitru Paksha 14 अक्टूबर अमावस्या तक रहेंगे। अमावस्या को पितरों की विदाई की जाएगी। किसी परिजन की मृत्यु तिथि को पता नहीं होने पर ऐसे करें श्राद्ध। ज्योतिषाचार्य रवि शर्मा ने बताया कि जिन लोगों को अपने परिजनों की मृत्यु की तिथि ज्ञात नहीं होती, उनके लिए Pitru Paksha में कुछ विशेष तिथियां भी शास्त्रों द्वारा निर्धारित की गई हैं। उन तिथियों में संबंधित पितरों के निमित्त श्राद्ध किया जाना चाहिए। इन विशेष तिथियों का विवरण इस प्रकार है। आश्विन कृष्ण प्रतिपदा तिथि, इस तिथि को नाना नानी के श्राद्ध के लिए सही बताया गया है। इस तिथि को श्राद्ध करने से उनकी आत्मा को शांति मिलती है। यदि नाना नानी के परिवार में कोई श्राद्ध करने वाला न हो और उनकी मृत्यु तिथि याद न हो, तो आप इस दिन उनका श्राद्ध कर सकते हैं। पंचमी तिथि, जिनकी मृत्यु अविवाहित स्थिति में हुई हो, उनका श्राद्ध इस तिथि को किया जाना चाहिए। नवमी तिथि सौभाग्यवती यानी पति के रहते ही जिनकी मृत्यु हो गई हो, उन स्त्रियों का श्राद्ध नवमी को किया जाता है। ये तिथि माता के श्राद्ध के लिए भी उत्तम मानी गई है। इसे मातृ नवमी भी कहते हैं। मान्यता है कि इस तिथि पर श्राद्ध कर्म करने से कुल की सभी दिवंगत महिलाओं का श्राद्ध हो जाता है। द्वादशी तिथि संन्यासी यति ब्रह्मचारियों का श्राद्ध नवानी को करते हैं। इस तिथि को उन लोगों का श्राद्ध किए जाने का विधान है जो संन्यासी, यति, ब्रह्मचारी हो। चतुर्दशी तिथि, इस तिथि में शस्त्र, आत्महत्या, विष और दुर्घटना यानी जिनकी अकाल मृत्यु हुई हो उनका श्राद्ध किया जाता है। जबकि बच्चों का श्राद्ध कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को करने के लिए कहा गया है। सर्वपितृमोक्ष अमावस्या किसी कारण से Pitru Paksha की अन्य तिथियों पर पितरों का श्राद्ध करने से चूक गए हैं या पितरों की तिथि याद नहीं है, तो इस तिथि पर सभी पितरों का श्राद्ध किया जा सकता है। शास्त्र के अनुसार इस दिन श्राद्ध करने से कुल के सभी पितरों का श्राद्ध हो जाता है। यही नहीं, जिनका मरने पर संस्कार नहीं हुआ हो, उनका भी अमावस्या तिथि को ही श्राद्ध करना चाहिए।